हेलो फ्रेंड्स, आज के अपने वीडियो में हम बात करेंगे Trigonometric Table Trick के बारे में। आपको याद होगा हमने अपने प्रीवियस वीडियो में डिफरेंट एंगल्स पर ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज़ निकाले थे। अब उन एंगल्स की वैल्यू को एक टेबल में पुट करना है और उन वैल्यूज़ को रख के एक टेबल बनानी है और उस टेबल को हमें याद भी रखना है क्योंकि वो टेबल हमारे काफ़ी काम आने वाली है आगे न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करने के लिए। सो, आइए इस टेबल को याद करने का एक इजी सा तरीका सीखते हैं जिससे आप इजीली इस टेबल को याद रख सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें साइन की वैल्यू देखनी है, साइन की वैल्यू को याद रखना है। अगर हमें साइन की वैल्यू याद होगी देन उसके बेसिस पर हम सभी वैल्यूज़ को इजीली निकाल सकते हैं। सो, इसकी एक ट्रिक है, इसमें हमें तीन स्टेप फॉलो करने हैं और वैल्यू इजीली आ जाएगी। वो स्टेप क्या है? स्टेप नंबर वन, हमें काउंटिंग लिखनी है ज़ीरो टू फोर तक, ज़ीरो वन टू थ्री फोर। पहला स्टेप हो गया। दूसरा स्टेप क्या करना है? स्टेप नंबर टू, ये काउंटिंग हमें ज़ीरो से स्टार्ट करनी है। थर्टी के लिए वन, फोर्टी फाइव के लिए टू, सिक्सटी के लिए थ्री, नाइन्टी के लिए फोर। ओके, दूसरा स्टेप क्या करना है? इन सभी को फोर से डिवाइड कर देना है। ये हो जाएगा फोर बाई फोर। और लास्ट और तीसरा स्टेप वो क्या है? इन सभी का रूट कर देना। बस जो वैल्यू कैलकुलेट करके आएगी वही वैल्यू हमारी साइन ए की वैल्यू होगी। अब ये क्या आ जाएगा? ज़ीरो, इसको यहाँ लिख देंगे हम टेबल में ज़ीरो। ये क्या आएगा? One by two. Forty five क्या आएगा? One by root two. Sine sixty क्या आ जाएगा? साइन सिक्सटी आएगा हमारा रूट थ्री बाई टू और साइन नाइन्टी वन। अब बस हमें साइन की वैल्यू कैलकुलेट करनी थी, इसी से हम चलिए आगे की सभी वैल्यूज़ को निकालते हैं। कोस ए की वैल्यू क्या होगी? इसमें आपको कुछ भी नहीं करना है, कोस की वैल्यू निकालने के लिए इन वैल्यूज़ को रिवर्स कर देना है। मीन्स जो कोस नाइन्टी की साइन नाइन्टी की वैल्यू थी वो साइन ज़ीरो की हो जाएगी, जो साइन ज़ीरो की वैल्यू थी वो कोस नाइन्टी की वैल्यू हो जाएगी। इसी तरह जो साइन सिक्सटी थर्टी की वैल्यू थी वो कोस सिक्सटी की हो जाएगी और जो साइन सिक्सटी की वैल्यू थी वो कोस थर्टी की वैल्यू हो जाएगी और फोर्टी फाइव एज इट इज़ रहेगा। सो चलिए कोस ज़ीरो क्या हो जाएगा? वन। कोस ज़ीरो हो जाएगा हमारा वन।
कॉस थर्टी क्या हो जाएगा? Root three by two. Cos forty five one by root two, cos sixty one by two और कॉस नाइन्टी ज़ीरो। हमारी कॉस की वैल्यू भी आ गई। अब टेन, टेन हमें पता है क्या होता है, टेन ए क्या होगा? Sine A by cos A. So जो ये वैल्यूज़ दी हुई हैं इनको डिवाइड कर देंगे तो टेन की वैल्यू आ जाएगी। Zero by one zero, one by two upon root three by two क्या आ जाएगी? टेन थर्टी की value one upon root three. Tan forty five की वैल्यू वन, इसी तरह टेन सिक्सटी की value sine A by cos A करेंगे तो क्या आएगी? अंडर रूट थ्री। और one by zero tan ninety की वैल्यू ये हो जाएगा नॉट डिफाइन. इसको हम डिफाइन नहीं कर सकते बिकॉज इसके डिनोमिनेटर में ज़ीरो आ गया है। अब कोसेक ए की वैल्यू निकालेंगे। कोसेक क्या होता है? वन अपॉन साइन ए, हमें पता ही है कोसेक ए क्या होता है, one upon sine A. Cosec zero की वैल्यू क्या हो जाएगी? Not define because one by zero आएगा, तो कोसेक ज़ीरो हो जाएगा नॉट डिफाइन. अब कोसेक थर्टी की वैल्यू टू आ जाएगी, कोसेक फोर्टी फाइव की वैल्यू रूट टू आ जाएगी, कोसेक सिक्सटी की value two by under root three आ जाएगी और कोसेक नाइन्टी की वैल्यू वन आ जाएगी। अब हमें क्या निकालना है? सेक ए। सेक ए आपको पता है क्या होता है, वन अपॉन कॉस ए। और इसी की वैल्यू को निकालने का एक और तरीका है, एक आप वन अपॉन कॉस ए करके निकाल सकते हैं और दूसरा तरीका क्या है, जो कोसेक ए की वैल्यू है उसको रिवर्स करके लिख दीजिए। मीन्स सेक ए क्या हो जाएगा, कोसेक नाइन्टी वन, सेक थर्टी क्या हो जाएगा, two root three, sec forty five क्या हो जाएगा, रूट टू, सेक सिक्सटी क्या हो जाएगा, टू, और सेक नाइन्टी क्या हो जाएगा, not define. So sec A की वैल्यू आप दो तरीके से निकाल सकते हैं, एक इसको रिवर्स करके और एक वन अपॉन कॉस करके। अब लास्ट क्या बचता है हमारा, कोट ए। कोट आपको पता ही है क्या होता है, one upon tan A. So tan A की वैल्यू को वन अपॉन टेन ए करेंगे, कोट ज़ीरो क्या हो जाएगा, not define, one by zero आएगा।
कॉट थर्टी क्या हो जाएगा? Under root three, cot forty five one, cot sixty one upon root three और कॉट नाइन्टी ज़ीरो। देखिए इसमें सिर्फ साइन की वैल्यू कैलकुलेट करने से हमारी सारी वैल्यूज़ हमने इजीली कैलकुलेट कर ली और इस टेबल को आपको याद रखने की भी ज़रूरत नहीं है, सिर्फ साइन की वैल्यू को आपको पता ही है किस तरीके से निकालनी है, तीन स्टेप फॉलो करने हैं, उसके बाद साइन की वैल्यू आ जाएगी, उसके बेसिस पर आप सारी वैल्यू निकाल सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ एग्जाम्पल्स के साथ जो कि आपकी NCERT class 10th book में दिए हुए हैं। तब तक के लिए bye bye and thank you.